Hi friends, money maker two three zero seven में आपका भरे दिल से स्वागत है। जैसे कि आज हम बात करने वाले हैं adani total gas share के, के बारे में और इसका क्या रहने वाला है आगे रणनीति, सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो जो लोग नए हो दोस्तों मेरे इस चैनल में प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो आप ही का चैनल money maker two three zero seven. ये मैं adani total gas share का आज चार्ट खोल के बैठा हूँ, तो देख सकते हो कि आज भारी सेलिंग हो रहा है और वॉल्यूम भी अच्छा खासा आपका सेलिंग क्वांटिटी में है। इसमें क्या है कि हैंड चेंज हो रहा है दोस्तों, और जो 840 के आसपास आपको 820 से लेके 840 का जो बैरियर है वो इस स्टॉक में आपका एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। जैसे कि देख सकते हो कि आ, आ, आने वाले जो पहला जो आपका सेलिंग आया था, तो ये जो रेड कैंडल है ये ह्यूज वॉल्यूम में आपका ये, आ, ये देख सकते हो कि तीन बार ये स्टॉक ने तीन बार सब कुछ बता रहा हूँ आपको। एक बार यहाँ सपोर्ट लिया, फिर यहाँ एक बार सपोर्ट लिया, फिर यहाँ एक बार सपोर्ट ना लेके गिर गया। तो ये जो लेवल है, ये लेवल आपका निकल के आ रहा है एकदम आपका, देख सकते हो कि ये जो लेवल है ये स्टॉक ने दो बार इसको सपोर्ट लेते हुए आगे मूव हुआ था, जो 1000 की तरफ बढ़ चुका था, और अभी इसी यही आपका रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। तो शॉर्ट टर्म के लिए ये रेजिस्टेंस का काम करेगा और इसके ऊपर क्लोजिंग देना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है स्टॉक के लिए। तो इसी बेसिस पे आप देख सकते हो कि अच्छा खासा आपको यहाँ सेलिंग ऑर्डर देखने को मिल रहा है। और ये जो आपका रेंज है, ये रेंज मैं दिखा रहा हूँ आपको, पूरा अच्छे से समझना दोस्तों कौन सा रेंज से क्या होता है। जैसे कि ये जो रेंज है 820 का रेंज, और ये 820 से ही आज स्टॉक देख सकते हो कि अच्छा खासा आपको सेलिंग ऑर्डर आ रहा है। 820 के ऊपर जब तक ये क्लोजिंग अच्छे से ना दे दे तो स्टॉक में फिर से तेज़ी नहीं आएगा। और यही है दोस्तों कि तीन बार ये स्टॉक यहाँ से आपको सपोर्ट ले चुका था, और वही आपका अभी जब सपोर्ट टूट जाता है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट टूट जाता है, तो वही आपका फिर बैरियर और रेजिस्टेंस का काम करता है। और वही adani total gas स्टॉक में देखने को मिल रहा है आज के ट्रेडिंग सेशन में। बार बार गया तो था, आज भी 3% अप गया था, लेकिन वहाँ से सेलिंग आ रहा है क्योंकि वॉल्यूम नहीं है। जो बायर्स के वॉल्यूम आना चाहिए था जिस क्वांटिटी में, वो नहीं देखने को मिल रहा है। तो ये अभी पेंट करके दिखा रहा हूँ, 820 देख सकते हो, एक, एक बार दो बार सपोर्ट लेके ये ऊपर चला गया था, दूसरी बार ऊपर चला गया था, लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे देखो इस बार टूट के नीचे आ गया था। नीचे कितना तक आया था, 633 तक आया था, और वहाँ से फिर से आपको 20% का आपको रिटर्न दे चुका है। और देने के बाद देख सकते हो कि ये जो फिर से वही लेवल है 820 का लेवल, 820 आज भी स्टॉक ने गया था, लेकिन आपको ब्रेकआउट नहीं दे पाया 820 का लेवल को। और 820 का लेवल को ब्रेकआउट देने के लिए आपको ह्यूज वॉल्यूम चाहिए, ह्यूज वॉल्यूम चाहिए। और ह्यूज वॉल्यूम जिस दिन आ जाएगा स्टॉक में तो एक अच्छा खासा यहाँ से भी तेज़ी आएगा। और फिर आपका कोई आपको उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस है नहीं नियर टर्म में। 820 का लेवल क्रॉस होते ही आपको एकदम 900 का लेवल देखने को मिल सकता है। और यही है दोस्तों मेन, आप 820 का वेट कर लो। 820 के ऊपर क्लोजिंग होने के बाद ही स्टॉक में ख़रीदारी का राय होगा, नहीं तो आप थोड़ा सा नीचे जाएगा तो फिर थोड़ा सा कहाँ सपोर्ट हो सकता है, तो सपोर्ट आपका वही है 695 के आसपास सपोर्ट है। 695 के पास आप खरीद सकते हो स्टॉक को, कोई आपका उतना नुकसान नहीं होगा। रिस्क टू रिवार्ड रेशियो के हिसाब से 699 में आपको फिर से आप खरीद सकते हो, नहीं तो स्टॉक यहाँ से यहाँ ऐसे ऐसे कंसोलिडेशन करता रहेगा। और जब तक ये 820 का लेवल क्रॉस नहीं हो जाता तब तक ये ऐसे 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 सर्किट में चलता रहेगा। तो उसी के साथ स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हो 5% से 10% तक, लेकिन ये आपका खुद के ड्यू डिलिजेंस के ऊपर ही आप काम काज कर सकते हो। लेकिन मेरा बताना काम था 695 में आपका बहुत ही बढ़िया सपोर्ट है। और मेजर सपोर्ट कौन सा है? मेजर सपोर्ट स्टॉक का देखा जाए तो 650 का है, जो इसने दो बार तोड़ा नहीं है, एक यहाँ एक यहाँ, उसी दिन तोड़ा नहीं था। तो ये दो मेजर सपोर्ट हो गया। और 695 पे बाइंग का जोन आ जाता है, बाइंग कर सकते हो। और जिनका नज़रिया लॉन्ग लंबे टर्म का है तो वो करंट मार्केट प्राइस में भी बाई कर सकता है। और 820 के बाद आप फ्रेश एंट्री कर सकते हो। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा आपको रिस्क फ्री होके काम करना है तो 820 के ऊपर जब क्लोज दे, क्लोजिंग देने के बाद आप उसमें बाई कर सकते हो। तो यही है दोस्तों Adani total gas share का आपका पूरा एनालिसिस। अगर वीडियो एनालिसिस अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना।